दानियल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय दो अपने राज्य के दूसरे वर्ष में नवुखदने सर ने ऐसा स्वपन देखा जिससे उसका मन बहुत ही व्याकुल हो गया और उसको नींद न आई तब राजा ने आग्या दी कि जोतिशी, तंत्री, तोने और कस्दी बु वे राजा को उसका स्वपन बताएं, सोवे आएं और राजा के सामने हाजी होएं, तब राजा ने उनसे कहा मैंने एक स्वपन देखा है, और मेरा मन व्याकुल है, कि स्वपन को कैसे समझो, कस्दियों ने राजा से अरावी भाषा में कहा, हे राजा, तू चिर जीव रहे अपने दासों को स्वपन बता, और हम उसका फल बताएंगे, राजा ने कस्दियों को उत्तर दिया, कि मैं तो यहां आग्या दे चुका हूँ, कि यदि तुम फल समेत स्वपन को न बताओगे, तो तुम टुकड़े टुकड़े किये जाओगे, और तुमारे घहर फुकवा दिये जाएगे, और यदि तुम फल समेत स्वपन को बताओगे, तो मुझसे भाती-भाती के दान और भारी प्रतिष्टा पाओगे, इसलिए तुम मुझे फल समेत स्वपन को बताओ, उन्होंने दुसरी बार कहा, हे राजा, स्वपन तेरे दासों को बताए जाए, और हम उसका अफ़ाल समझा देए, राजा ने उत्तर दिया, मैं निश्चा जानता हूँ कि तुम यह देखकर कि आग्या राजा के मुह से निकल चुकी है, समय बढ़ाना चाहते हो, इसलिए यदि तुम मुझे स्वपन न बताओगे, तो तुम्हारे लिए एक यह आग्या है, क्यो तुम मुझे स्वपन को बताओ, तब मैं जानूँगा कि तुम उसका फल भी समझा सकते हो, करस्तियों ने राजा से कहा, पूत्वी भर में कोई ऐसा मनुष्य नहीं, जो राजा के मन की बात बता सके, और ने कोई ऐसा राजा वा प्रधान वा हाकीम कभी हुआ है, जिसने क ऐसी जोतिशी वा तंत्री वा करस्ति से ऐसी बात पूछी हो, और जो बात राजा पूछता है, वहाँ अनोखी है, और देवताओं को छोड़कर जिनका निवास मनुष्यों के संग नहीं है, कोई दूसरा नहीं, जो राजा को यह बता सके, इस बात से राजा ने जुझला क अब बहुत ही क्रोधित होकर बाबुल के सब पंडितों को नाश करने की आग्या दे दी, सो यहाँ आग्या निकले, और पंडित लोगों का घात होने पर था, और लोग दानियल और उसके संगियों को ढून रहे थे, कि वे भी घात की जाए, तब दानियल ने चल्लादों के प्रधान अर्योक से जो बाबुल के पंडितों को घात करने के लिए निकला था, सोच उचरकर और बुद्धिवानी के साथ कहा, और वह राजा के हाकिम अर्योक से पूछने लगा कि यहाँ आग्या राजा की ओर से ऐसे उतावली के साथ क्यो निकली, तब अर्योक ने दान राज को सपन का फर बता हुआ, तब दानियल ने अपने घर जाकर अपने संगी अनन्याह, मिशायल और अजर्याह को यहाँ बता कर कहा, इस भेद के विशे में स्वर्ग के परमेश्वर की दया के लिए यह कह कर प्राथना करो कि बाबुल के सब और पंडितों के संग दानि दानियल को रात के समय दर्शन के द्वारा प्रगट किया गया, सो दानियल ने स्वर्ग के परमेश्वर का यह कह कर धन्यवाद किया, कि परमेश्वर का नाम युगानियोग धन्या है, क्योंकि बुद्धी और पराकरम उसी के है, और समयों और कृतुओं को वही पलड़ता राजाओं का अस्त और उदर भी वही करता है और बुद्धिवारों को बुद्धी और समझने वालों को समझ भी वही देता है वह गुढ़ और गुप्त बातों को प्रगट करता है वह जानता है कि अंधियारे में क्या है और उसके संग सदा प्रकाश बना रहता है ये मेरे प पहित का खुलना हम लोगों ने तुछ से मांगा था, उरसे तुने मुझ पर प्रगट किया है, तुने हमको राजा की बात बताई है, तब दानियल ने अर्योक के पास जिसे राजा ने बाबुल के पंडितों के नाश करने के लिए ठहराया था, भीतर जाकर कहा, बाबुल के पंडितों का नाश न कर, मुझे राजा के सनमुख भीतर ले चल, मैं फल बताऊंगा, तब अर्योक ने दानियल को राजा के सनमुख शिग्र भीतर ले जाकर उससे कहा, यहुदी बंधुवों में से एक पुरुष मुझ को मिला है, जो राजा को स्वपन का फ्वाल बताए राजा ने दानियल से जिसका नाम बेलशक्सर भी था, पूछा, क्या तुझ में इतनी शक्ति है कि जो स्वपन मैंने देखा है, उसे फल समेत मुझे बताए, दानियल ने राजा को उत्तर दिया, जो भेद राजा पूछता है, वह न तो पंडित राजा को बता सकते है, न तंत्री न जोतिशी न दूसरे भावी बताने वाले बता सकते है, परन्तु भेदो का प्रगटकरता स्वर्गत में परमेश्वर है, और उसे ने नभुखदनेशर राजा को जताया है कि अंत की दिनों में क्या होने वाला है, तेरा स्वपना और जो कुछ तुने पलंग पर पड़े होई देखा, वह यहा है, हे राजा, जब तुझको पलंग पर यहा विचार हुआ कि भविश्य में क्या क्या होने वाला है, तब भेदो को खोलने वाले ने तुझको बताया कि क्या होने वाला है, मुझ पर तो यहा भेद कुछ इस कारण नहीं खोला गया, कि मैं क्या है, कि सुपने का फल राजा को बताया जाए, और तु अपने मन के विचार समझ सके, हे राजा, जब तु देख रहा था, तब एक बड़ी मुर्ती देख पड़ी, और वह मुर्ती जो तेरे सामने खड़ी थी, सो लंबी चवड़ी थी, और उसकी चमक अनुपम थी, औ उस मुर्ती का सिर तो चोखे सोने का था, उसकी चाती और भुजाए चांदी की, उसका पेट और जांगे पीतल की, उसकी टांगे लोहे की, और उसके पाव कुछ तो लोहे के और कुछ मिट्टी के थे, फिर देखते देखते तुने क्या देखा, कि एक पत्तर ने किसी ने बिना खोदे आप ही आप, उखड कर उस मुर्ती के पावं पर जो लोहे और मिट्टी के थे, लगकर उनको चूर-चूर कर डाला, तब लोहा, मिट्टी, पीतल, चांदी और सोना भी सब चूर-चूर हो गया, और धुपकाल में खलिहानों के भुशे की नाई, हवा से ऐसे उड़ गया कि उसका कही पता न रहा, और वहा पत्तर जो मुर्ती पर लगा था, वहा बड़ा पहाड बनकर सारी पृत्वी में फैल गया, सपन तो यही हुआ, और अब उसका फ़ल हम राजा को समझा देते हैं, हे राजा, तू महाराजा दिकारी है, क्योंकि स्वरगके पर उसने उनको सभोको और मैदान के जिवजन्तु और आकाश के पक्षी भी तेरे वश में कर दिये हैं, और तुझको उन सबका अधिकारी ठहराया है, यह सोने का सीर तू ही है, और तेरे बाद एक राज्य और उदय होगा, जो तुझसे छोटा होगा, फिर भी एक और तीसरा पीतल का रासा राज्य होगा, जिसमें सारे पृत्वी आ जाएगी, और चौथा राज्य लोहे के तुल्य मजबुत होगा, लोहे से तो सब वस्तुए चूर चूर हो जाती है, और पीस जाती है, इसलिए जिस भाती लोहे से वे सब कुछ कुछल जाती है, उसी भाती उस और कुछ लोहे की थी इससे वह चौथा राज राज बटा हुआ होगा तो भी उसमें लोहे का सा कड़ापन होगा जैसे कि तुने कुमार की मिट्टी के संग लोहा भी मिला हुआ देखा और पाउ की उंगलिया कुछ तो लोहे की और कुछ मिट्टी की थी। इसका फ्वाल यहा है कि वहार राज्य कुछ तो दुरुढ होगा और तुने जो लोहे को कुमार की मिट्टी के संग मिला हुआ देखा इसका फ़ाल यहां है कि उस राज्य के लोग नीच मनुशों से मिले जुले तो रहेगे परंतु जैसे लोहा मिट्टी के साथ मिल नहीं खाता वैसे ही वे दोनों भी एक बने रहे न बने रहेंगे और उन राज्यों के दिनों में स्वरग का परमिश्वर एक ऐसा राज्य और उन्हें किसी दूसरी जाती के हाथ में किया जाएगा बरन वहां उन सब राज्यों को चूर चूर करेगा और उनका अंत कर डालेगा और वहां आप स्तिर रहेगा तुने जो देखा कि एक पत्थर किसी के हाथ के बिन खोदे पहाड में से उख़ा और उसने लोहे, पीतल मिटी, चांदी और सोने को चूर चूर किया, इसी जर्टी से महान परमिश्वर ने राजा को जता है कि वहां कि इसके बाद क्या क्या होने वाला है, और ना स्वपन में ना उसके फल में कुछ संदे है, इतना सुनकर नबुखदने सर राजा ने मुह के बल गिरकर दानियल क दंडवत किया, और आग्या दी कि इसको भेट चड़ाओ, और इसके सामने सुगंध वस्तु जराओ, फिर राजा ने डानियल से कहा, सच तो यहां है कि तुम लोगों का परमिश्वर सब इश्वरों का परमिश्वर है, और राजाओं का राजा बेदों का खोलने वाला है, इसलिए तु यहां भेद प्रगट कर पाया, तब राजा ने डानियल का पद बढ़ा किया, और उसको बहुत से बड़े बड़े दान दिये, और यहां आग्या दी कि वहां बाबुल के सारे प्रांत पर हाकिम और बाबुल के सब पंडितों पर मुख्य प्रधान बने, तब दानियल के पिंती करने से राजा ने शदरक, मेशक और अबेद नोगों को बाबुल के प्रांत के कारे के उपर नियुक्त कर दिया, परंतु दानियल आप ही राजा के दर्बार में रहा करता था